आज हम Indian polity का फोर्थ लेक्चर स्टार्ट कर रहे हैं, जिसमें है preamble of Indian constitution. First third lecture में हमने फर्स्ट इंट्रोडक्शन डाली थी कॉन्स्टिट्यूशन की, और सेकंड लेक्चर में हमने फीचर डाले थे कॉन्स्टिट्यूशन के, और थर्ड में हमने शेड्यूल शेड्यूल को हमने ट्रिक से पढ़ाया हुआ है, ठीक है, ट्रिक से पढ़ाया हुआ है, जो आपको लर्न करने में ईजी हो जाएगा। और आज स्टार्ट करेंगे हम प्रियम्बल ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन, ठीक है। अब ये प्रियम्बल क्या है इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन क्या था कि एक सेट ऑफ रूल्स, एक डॉक्यूमेंट्स, है ना, एक सेट ऑफ रूल, एक डॉक्यूमेंट्स जिसको हर कोई, चाहे रिच बंदा हो और चाहे कोई सिटीज़न हो, चाहे कोई आम बंदा हो, हर कोई इसको फॉलो करता है, ठीक। और इसमें जो प्रियम्बल है उसको हम क्या बोलते हैं, प्री फेस भी बोलते हैं, ठीक है। कॉन्स्टिट्यूशन का प्री फेस, जैसे आपने बुक में देखा होगा कि हाँ उसमें पूरी हिस्ट्री वगैरह पूरा एक बुक का बताया होता है। और जहाँ फिर जैसे आप आइडेंटिटी कार्ड, एक एक्सपर्ट थे, कॉन्स्टिट्यूशनल एक्सपर्ट थे, जिनका नाम है एन ए पालकीवाला, ठीक है, एन ए पालकीवाला। इन्होंने प्रियम्बल को एडमिट कार्ड बोला हुआ है, ठीक है। इन्होंने क्या बोला हुआ है, प्रियम्बल को एडमिट कार्ड, कॉन्स्टिट्यूशन का एडमिट कार्ड क्यों बोला? अब जैसे अब हम लोग ही कहीं स्कूल्स में या फिर कॉलेज में कहीं लगे हों तो हमारे पास एडमिट कार्ड हो, तो हम एडमिट कार्ड देख के ही, कोई बंदा मतलब एडमिट कार्ड देख के ही पहचान कर लेता है कि ये कहाँ से कहाँ से बिलोंग करता है, नेम देख के, इंस्टीट्यूट का नाम देख के, या फिर क्या करता है ये, ठीक है। ऐसे ही प्रियम्बल को हम देख के हम पूरे कॉन्स्टिट्यूशन का पता कर सकते हैं, ठीक है, कॉन्स्टिट्यूशन में क्या लिखा हुआ है, क्या है, ठीक। तो हम इसको तभी एडमिट कार्ड बोलते हैं। फिर फर्स्ट कंट्री कौन थी जिन्होंने इसने इसको अडॉप्ट किया था? अमेरिकन कॉन्स्टिट्यूशन, ठीक है। फर्स्ट कंट्री कौन सी थी जिन्होंने इसको अडॉप्ट किया था? अमेरिका, ठीक है। जो फर्स्ट हो, वुमेन के बारे में हो, जहाँ इम्पोर्टेंट हो, वो हमेशा पेपर में पूछते हैं। तो फर्स्ट कंट्री कौन सी थी प्रियम्बल को अडॉप्ट करने वाली? अमेरिकन कॉन्स्टिट्यूशंस, ठीक है। और ये किसके बेस पे है, किसके बेस पे है ये? ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन। हमने इंट्रोडक्शन में पढ़ाया है कि जो ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन थे वो किसने पास किए थे? वो किए थे हमारे पंडित जवाहरलाल नेहरू ने, ठीक है, पंडित जवाहरलाल नेहरू जी ने किए थे, ठीक। कौन थे पंडित जवाहरलाल नेहरू जी? ये हमारे first prime minister of India, first prime minister India के थे ये, ठीक है। उसके बाद कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली ने इसको कब अडॉप्ट किया? कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली ने इसको कब अडॉप्ट किया ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशंस को? 1947 में, ठीक।
अभी ये बहुत बार क्वेश्चन आया हुआ है कि ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन किसने दिया है? पंडित जवाहरलाल नेहरू ने दिया हुआ है, ठीक है। ये प्रियम्बल का बेस किस पे डिपेंड करता है? ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन जो पंडित जवाहरलाल नेहरू ने दिया हुआ है, ठीक है। ऐसे मैं आपको कॉन्स्टिट्यूशन बता, ये हमारा कॉन्स्टिट्यूशन, ठीक है, ये आप सभी ने देखा होगा, इस पे क्या लिखा हुआ है, हर एक बुक के आगे होता है ये। We the people of India have resolved to constitute India into a sovereign sovereign socialist secular democratic republic and to secure all citizen. फिर जस्टिस, ये इसके एलिमेंट है। जस्टिस किस हिसाब की? सोशल, इकोनॉमिक और पॉलिटिकली। लिबर्टी, लिबर्टी किस हिसाब की? Thought, expressions, belief, faith, worship. Equality status में, अपॉर्चुनिटी में, ठीक है, और फ्रेटर्निटी, डिग्निटी के लिए, ठीक है। In our constitution assembly the twenty six day of November nineteen forty nine do adopt to give the our self constitution, ठीक है। ये हमारा कॉन्स्टिट्यूशन है, मतलब ये हमारे प्रियम्बल्स हैं, ठीक है। इससे हमें पूरा पता चल जाता है कि हमारा कॉन्स्टिट्यूशन कैसा है, हमारा स्टेट कैसा है, ठीक है। इसमें पूरा ये एडमिट कार्ड की तरह ही है, ठीक। अब जैसे इधर बताया हुआ है कि nature of Indian state, Indian state का नेचर कैसा है? सॉवरन, सोशलिस्ट, सेकुलर, डेमोक्रेटिक और रिपब्लिक, ठीक है। इसको हम एक्सप्लेन करते हैं, हमने इसको फीचर में भी थोड़ा थोड़ा बताया, लेकिन हम इसमें देखते हैं कि किस हिसाब का नेचर है इसका, किस हिसाब के एलिमेंट्स है इसमें। सॉवरन, सॉवरेनिटी क्या होती है? सॉवरेनिटी कहाँ से हमने लिया हुआ है? ये लेटिन वर्ड है ये, ठीक है। ऐसे भी क्वेश्चन बहुत बार पूछ आए हुए हैं एग्जाम में, jkssb के एग्जाम में, कि सॉवरेनिटी कौन से वर्ड से, लेटिन से ली है, ग्रीक से ली है। तो ये कहाँ से लिया हमने? लेटिन वर्ड से। लेटिन वर्ड में इसका नाम है सुरेनस, सुरेनस जिसका मीनिंग है सुप्रीम अथॉरिटी, ठीक है, जिसका मतलब है सुप्रीम अथॉरिटी, ठीक। ये हमारी दो टाइप्स की होती है, एक इंटरनल और एक एक्सटर्नल, ठीक है, एक एक्सटर्नल और एक इंटरनल। एक्सटर्नल होता है कि बाहर के किसी का भी कंट्रोल नहीं है यहाँ पे, और इंटरनल ये है कि जितना भी अंदर का काम होगा वो हमारा कॉन्स्टिट्यूशन, हमारी गवर्नमेंट खुद करेगी, ठीक। सोवरन का मतलब होता है कि जैसे आपने, हमने हिस्ट्री वगैरह पढ़ी हुई है, हमें पता है कि 1600 में अंग्रेजों ने रूल किया था, पहले मेडिवल इंडिया में मुगल्स थे, फिर उसके बाद डायनेस्टी थी, है ना। उस टाइम पे क्या था कि बाहर के लोग रूल कर रहे थे हमारे पे, हम खुद रूल तो कर नहीं सकते थे। लेकिन 1947 के बाद देश आज़ाद होता है और 1915 में जब हमारा संविधान बनता है, कॉन्स्टिट्यूशन बनता है, उसके बाद हमने पूरी कमांड, मतलब पूरी कमांड हमारे पास होगी, अथॉरिटी सारी हमारे पास होगी। तो इससे क्या होता है कि हमारे इंडिया सॉवरन हो गया, सॉवरन हो गया, जितने भी काम करने हैं, ठीक है, जितने भी काम करने हैं वो इसने खुद किए। तभी हम इसको क्या बोलते हैं कि हमारा, हमारी इंडिया जो है वो सॉवरन है, सुप्रीम अथॉरिटी है, ठीक है तो इंडिया कब सॉवरन स्टेट बनी थी? 26 जनवरी 1950 को। ठीक है, कब बनी थी? 26 जनवरी 1950 को। इसी को हम कॉन्स्टिट्यूशन डे भी बोलते हैं। और फादर ऑफ़ कॉन्स्टिट्यूशन कौन है हमारे? डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। क्यों बोलते हैं इनको? क्योंकि इन्होंने जो ड्राफ्टिंग कमेटी बैठी थी, उसके चेयरमैन भी यही थे। और सबसे ज़्यादा आर्किटेक्ट मतलब बनाया भी इन्होंने ही है ये कॉन्स्टिट्यूशन। और 26 जनवरी डे क्यों लिया हुआ है? क्यों लिया है? क्योंकि आ, हमने पढ़ा है 1929 में लाहौर सेशन बैठा था जिसको प्रेजाइड किया था। कांग्रेस के सेशन बैठते थे एक एक साल के बाद। तो 1929 में लाहौर सेशन लाहौर में सेशन बैठा था और उसके प्रेसिडेंट थे जवाहरलाल नेहरू जी। ठीक है जवाहरलाल नेहरू जी। और उन्होंने इस दिन को 26 जनवरी को इंडिपेंडेंस बोला कि हमें इस दिन पूर्ण स्वराज मिल गई है। उस टाइम तो चलो नहीं मिली थी लेकिन इसी दिन को हमारे जो फ्रेमर थे कॉन्स्टिट्यूशन फ्रेमर थे इसी दिन को लेके फिर आगे 26 जनवरी 1950 को कॉन्स्टिट्यूशन डे बना दिया। ठीक है सॉवरेनिटी आपको समझ आ गई। फिर दूसरा एलिमेंट है प्रियम्बल का डेमोक्रेटिक। ठीक है, दूसरा वर्ड है डेमोक्रेटिक। ये कहाँ से लिया है? ग्रीक वर्ड से लिया हुआ है। ठीक है, ये भी बहुत बार पूछते हैं कि डेमोक्रेटिक वर्ड कहाँ से लिया हुआ है? ग्रीक से लिया हुआ है। सोवरन कहाँ से लिया है? लेटिन वर्ड से लिया है। और ये कहाँ से? ग्रीक से लिया हुआ है। डेमो का मतलब पीपल, क्रेटिया का मतलब रूल। ठीक है, डेमो का मतलब पीपल, क्रेटिया का मतलब रूल। इसका मतलब कि लोगों का रूल। ठीक है, लोगों का रूल। ठीक, अब वो कैसे लोगों का रूल होता है? जैसे हम लोग क्या करते हैं, हम लोग ही तो वोट देते हैं। डेमोक्रेटिक का क्या, डेमोक्रेटिक कहाँ से बढ़ा है? ग्रीक से आया हुआ है। ठीक है, इसका मतलब है पीपल रूल्स, मतलब कि हम लोग, जैसे हम लोग ही वोटिंग वोट करते हैं तो हमारे एमपी वगैरह, एमएलए वगैरह चुनते हैं, तो वही एमएलए आगे प्राइम मिनिस्टर को चुनते हैं। ठीक है, मतलब <laughs> उसी में से क्या होता है कि प्राइम मिनिस्टर बनते हैं। जो प्राइम मिनिस्टर कौन होता है? हेड ऑफ स्टेट होता है, हेड ऑफ गवर्नमेंट होता है। हेड ऑफ स्टेट कौन होता है? प्रेसिडेंट होता है। ठीक है, अब ये हेड है हमारे, है ना, तो हेड को किसने चुना? हम लोगों ने चुना, लोग आ, मतलब पीपल्स ने चुना। तो वही इंडिया हमारी डेमोक्रेटिक कंट्री है। क्यों बोलते हैं इसको? क्योंकि यहाँ पे लोगों का रूल है। अब जो भी हेड हैं या फिर गवर्नमेंट एम्प्लॉय हैं या जो प्राइम मिनिस्टर हैं, वो किसके लिए काम कर रहे हैं? हम लोगों के लिए काम कर रहे हैं। ठीक है, तो इससे देखा जाए तो इंडिया एक बहुत अच्छी कंट्री है। ठीक है, चाइना में देखो तो कम्युनिस्ट रूल है, बाकी बाकी कंट्री में देखो तो अलग अलग सिस्टम का रूल है। इंडिया के बहुत अच्छी कंट्री है, यहाँ पे लोग रूल कर रहे हैं। ठीक है, लोग रूल कर रहे हैं, लोगों के हिसाब से रूल हो रहा है। ठीक, तो आगे डेमोक्रेसी के टू टाइप्स हैं, एक डायरेक्ट और एक इनडायरेक्ट। ठीक है, दो टाइप है इसके, एक डायरेक्ट और एक इनडायरेक्ट।
डायरेक्ट का मतलब है कि जहाँ पे कम पॉपुलेशन हो, ठीक है, जहाँ पे कम लोग रहते हो तो वहाँ पे डायरेक्ट लोग चुनते हैं और वहाँ पे हेड बना देते हैं, ठीक। जैसे ये कहाँ होती है, इसकी एग्जांपल है स्विट्ज़रलैंड, ठीक है, स्विट्ज़रलैंड। लेकिन इनडायरेक्ट, इनडायरेक्ट कौन है, जैसे इंडिया हमारी, ठीक है, इंडिया हमारी, जैसे हम लोग एमपी को चुनते हैं, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट को चुनते हैं, एमएलए, एमएलए होता है मेंबर ऑफ लेजिस्लेटिव असेंबली को चुनते हैं, आगे यही लोग क्या करते हैं, हमारे राष्ट्रपति चुनते हैं, ठीक है, प्रेसिडेंट को चुनते हैं। तो मतलब क्या हो गया, इनडायरेक्ट, ठीक है, इनडायरेक्ट। अब इनडायरेक्ट डेमोक्रेसी कहाँ पे है, इंडिया में है, ठीक है। और head of state, head of state में भी दो टाइप्स आती हैं, ठीक है, हेड ऑफ स्टेट में भी दो टाइप्स आती हैं, एक होता है मोनार्क और एक होती है रिपब्लिक। मोनार्क का मतलब होता है कि जैसे राजा का बेटा राजा ही बनेगा, ठीक है, हेरिडिटी रूल्स, राजा का बेटा राजा, हेरिडिटी रूल्स। ये ऐसा कहाँ पे होता है, मोनार्क रूल कहाँ पे, ब्रिटेन में है, ठीक है, ब्रिटेन में है। और उसके बाद रिपब्लिक, रिपब्लिक कहाँ पे है, हमारे इंडिया में है, ठीक है, इंडिया में है। यहाँ पे लोग इलेक्टेड होके, इलेक्टेड करके मतलब चुन के तभी हेड बनता है, तभी हमारे स्टेट का हेड बनता है। Head of state, head of state राष्ट्रपति होता है, ठीक है, कंट्री को स्टेट बोलते हैं, पॉलिटिकल टर्म में हम कंट्री को स्टेट बोलते हैं। तो यहाँ पे रिपब्लिक, रिपब्लिक का मतलब होता है कि इलेक्ट होके, चुन के, ठीक है, इलेक्ट होके मतलब चुन के, इनडायरेक्ट इलेक्ट करते हैं। इनडायरेक्ट कैसे कि जैसे हम लोग मतलब आम जनता अठारह साल, अठारह प्लस जो लोग होते हैं, अठारह साल के जो लोग होते हैं जिसको हम यूनिवर्सल अडल्ट, अडल्ट फ्रेंचाइज बोलते हैं, तो वो लोग वोट करते हैं, फिर उसके बाद एमएलए चुनते हैं, एमपी चुनते हैं, फिर वो एमपी है ना, हमने डायरेक्ट किसको चुना, एमपी एमएलए, फिर इन्होंने आगे राष्ट्रपति को चुना, तो ये हो गया इनडायरेक्ट। और ये ऐसी डेमो डेमोक्रेसी कहाँ पे है, ऐसी है हमारी इंडिया में, और इसको हम रिपब्लिक, मोनार्क होता है हेरिडिटी रूल और रिपब्लिक होता है इलेक्टेड, ठीक है, चुने हुए, ठीक है, ये आ गया डेमोक्रेसी। उसके बाद आता, उसके बाद आता है सोशलिस्ट, ठीक है, सोशलिस्ट टर्म। सोशलिस्ट का मतलब ही क्या होता है कि वेलफेयर करना स्टेट की, स्टेट की क्या करना, वेलफेयर करना। अगर हमने डायरेक्ट जो direct direct policy, direct principle है स्टेट पॉलिसी का, उसका एम तो क्या है, स्टेट का वेलफेयर करना, है ना, स्टेट का वेलफेयर करना। उसके बाद देखा जाए तो हमारे स्टेट में कौन सी सोशलिज्म है, गांधीयन और मार्क्सिज्म, ठीक है, गांधीयन और मार्क्सिज्म। मॉडर्न टाइप्स में दो टाइप की सोशलिस्ट है, एक कैपिटलिस्ट आते हैं, एक सोशलिस्ट आते हैं। कैपिटलिस्ट में क्या होता है, कैपिटलिस्ट में ये होता है कि जो ओनर होता है उसी का, उसी का रूल होता है, ठीक है, जो मालिक होता है उसी का रूल होता है, वो लोगों के बारे में इतना नहीं सोच, सोचेगा पर अपने बेनिफिट के लिए सोचेगा। जैसे बड़े बड़े बिजनेस लोग चलाते हैं, सोचते हैं वो लोगों के लिए, लेकिन अपने प्रॉफिट के लिए, उनको कैसे ज़्यादा प्रॉफिट मिले, ठीक है। और सोशलिस्ट जो होता है कि, और जो सोशलिस्ट होता है कि उसमें हमने देखा कुछ ऐसी इंडस्ट्रीज़ हैं जो गवर्नमेंट लिमिटेड है, तो गवर्नमेंट क्या करती है, गवर्नमेंट अपनी टीम बना के भेजती है वहाँ पे, देखती है कि फैक्ट्री में कैसा प्रोडक्शन हो रहा है, इस स्टेट में फैक्ट्री में कैसा प्रोडक्शन हो रहा है, ठीक। और उसके बाद लोगों की क्या नीड्स है, ठीक है, लोगों की क्या ज़रूरत है, कितना वो कंजप्शन पावर है, उसको चेक करती है, ठीक है, उसको हम सोशलिस्ट बोलते हैं। अब जैसे मार्क्सिज्म, मार्क्सिज्म ठीक है, एक कार्ल मार्क्स थे जर्मनी के, बहुत बड़े ये फिलोसफर रहे हैं हमारे, तो इन्होंने थ्योरी दी थी, कैपिटलिज्म थ्योरी दी थी, मतलब हैव हैव नॉट, जैसे मालिक का भी देखो और उसके बाद जो नौकर होता है उसका लेबर होती है उनका भी देखो, ठीक है। इन्होंने भी एक सोशलिज्म ही, सोशलिज्म पे भी बेचते। और एक थे हमारे गांधी जी, गांधी जी भी सोशलिस्ट, गांधी जी ने मोस्टली किस पे दिया हुआ है, विलेज, विलेज लेवल पे ज़्यादा काम किया है। उन्होंने बोला है कि जो गांव के लोग हैं वो खुद सेल्फ सेटिस्फाई हों, ठीक है, और सेल्फ डिपेंडेंट हो, ठीक। अब हमारी जो, हमारी जो कंट्री है वो कौन सी है, मार्क्सिज्म है या गांधीज्म है, ठीक है। देखा जाए तो पहले कभी बोलते थे कैपिटलिज्म है, फिर बोलते थे सोशलिस्ट है। जब सुप्रीम कोर्ट में एक केस बैठा, सुप्रीम कोर्ट में एक केस बैठा बैठा जिसका था D S Nakara versus Union of India, ठीक है, D S Nakara versus union, Union of India, तो उनके अकॉर्डिंग इंडिया हमारी क्या है, इंडिया हमारी क्या है, मिक्स, मिक्स सोशलिस्ट, मतलब मार्क्सिस्ट भी है और गांधीज्म भी है, लेकिन सबसे ज़्यादा किसको फॉलो करते हैं, गांधीज्म को, ठीक है, गांधीज्म को फॉलो करते हैं। अब जैसे देखा जाएगा, हम आगे पढ़ेंगे डीपीएसपी में जो 40 आर्टिकल्स हैं, ठीक है, 40 आर्टिकल्स हैं, उसमें भी पंचायत के बारे में, और जो हमारा सेवेंटी थर्ड अमेंडमेंट हुआ है, सेवेंटी थर्ड अमेंडमेंट हुआ है, उसमें हमने पंचायत का एक अलग अलग पूरा चैप्टर है, उसको भी हमने पढ़ना है, ठीक है। ये किसका बेस था, ये गांधी का बेस था। गांधी जी क्या बोलते थे कि अगर गांव ही अच्छा होगा तो आगे स्टेट अच्छी होगी, ठीक है। तो गांव के लोगों को पहले सबसे ज़्यादा गांव के लोगों पे फोकस करो। तो अगर देखा जाए हमारी जो सोशलिज्म कंट्री है वो दोनों ही है, कैपिटलिस्ट भी है सोशलिस्ट भी है, मतलब मार्क्सिस्ट भी है और गांधीज्म भी, लेकिन सबसे जिसका बारी पलड़ा है वो कौन है, गांधीयन है, ठीक है, गांधीयन है। अगर पेपर में पूछते हैं कि सोशलिस्ट कंट्री कौन सी है हमारी, तो हमने बताना है कि ये मिक्स है, कैपिटलिज्म भी सोशलिज्म भी, मतलब मार्क्सिज्म भी है और गांधीज्म भी है। मार्क्सिज्म जर्मनी के फिलोसफर थे, गांधी हमारे इंडिया के फिलोसफर थे, ठीक है। और किसके, कौन से केस के बाद, ये केस तो बहुत पूछते हैं, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है ये और बहुत बार ये पूछते हैं एग्जाम में। D S Nakara versus Union of India के केस के बाद हमने इंडिया को मिक्स मिक्स सोशलिस्ट बताया था, मार्क्सिज्म भी और गांधीज्म भी। कौन सा केस था? D S Nakara versus Union of India. अगर आपने अभी के एस के एग्जाम देखा होगा 2021 में, तो उसमें इतने के ये कमेटीज केस पूछे हुए हैं कि हाँ ये जैसे इसका पूछ लेंगे कि डी एस नकारा किससे बिलोंग करता है, ठीक है, किससे बिलोंग करता है, ये तो ये सोशलिस्ट से बिलोंग करता है, इंडिया की सोशलिस्ट, जो इंडिया की सोशलिस्ट मिक्सड है, क्या मिक्सड है? मार्क्सिज्म भी है और गांधीज्म भी है, ठीक है। आपको सोशलिस्ट समझ आ गया होगा। अब हम नेक्स्ट स्टेप है सेकुलर, ठीक है। सेकुलर, सेकुलर का मतलब होता है कि हमारे स्टेट में कोई रिलीजियस नहीं है। अगर देखा जाए तो कितने टाइप के रिलीजन होते हैं? एथिस्टिक, ठीक है, एथिस्टिक होते हैं, थियोरोक्रेटिक्स होते हैं और सेकुलर होता है, ठीक है, सेकुलर होता है। थ्योरोक्रेटिक्स जो होते हैं, जैसे कि एक ही धर्म को फॉलो करना, ठीक है, एक ही, जैसे मुस्लिम कंट्री देखी होगी आपने कि सिर्फ इस्लाम को ही फॉलो करना है, है ना। और एथिस्टिक होता है कि कोई भी, कोई भी धर्म नहीं, जैसे नॉर्थ कोरिया है, ठीक है, जैसे नॉर्थ कोरिया उधर कोई भी नहीं, अगर कोई धर्म वगैरह प्रचार करे तो वहाँ पे बड़ी बड़ी पनिशमेंट रखी हुई है। उसके बाद सेकुलर, सेकुलर है हमारी कंट्री, कोई रिलीजियस मतलब कोई रिलीजियस नहीं है, इन, अ, कोई भी अपने धर्म को किसी में भी कन्वर्ट कर सकता है। जैसे आपने सुना ही होगा भीमराव अंबेडकर ने अपना धर्म चेंज कर दिया था बाद, बाद में, ठीक है, बुद्धिज़्म में कन्वर्ट हो गए थे वो, ठीक है। तो हमारी अगर इससे हमें क्या मॉरल मिलता है कि हमारी स्टेट में कोई भी, कोई भी रिलीजियस नहीं है, ठीक है, कोई भी रिलीजियस, अ, नहीं है इसमें। तो ये हमारे फंडामेंटल्स जो राइट है, फंडामेंटल राइट्स है जो, उसमें आर्टिकल्स आता है 25 से लेके 28, ठीक है, 25 से 28, उसमें right to freedom of religious, ठीक है, right to freedom of religious भी इंक्लूड किया हुआ है, ठीक है। तो ये हमारा सेकुलर, ठीक है, ये हमारा आ गया सेकुलर, ठीक। उसके बाद ये थे हमारे कुछ एलिमेंट्स कि हमारी इंडिया सॉवरन है, डेमोक्रेटिक है, सोशलिस्ट है, सेकुलर है, ठीक। इसके बाद आते हैं हमारे हमने अचीव क्या करना है, मतलब हमने अपनी कंट्री कैसी देखनी है, लोगों को कैसे रखना है, ठीक है, क्या अचीव करना है हमने। जैसे फर्स्ट है जस्टिस, सेकंड है लिबर्टी, थर्ड है इक्वालिटी, फोर्थ है फ्रेटर्निटी, ठीक है। फर्स्ट है जस्टिस, लिबर्टी, उसके बाद इक्वालिटी और फ्रेटर्निटी। अब हम जस्टिस को देखते हैं, ठीक है, जस्टिस को दे-, देखते हैं तो जस्टिस में क्या आता है, जस्टिस में कौन कौन सी, सोशल, इकोनॉमिक, पॉलिटिकल, ये बहुत इंपॉर्टेंट है और ये बहुत बार पूछा हुआ है कि कौन सी जस्टिस इंडिया के प्रियम्बल में लिखा, कौन सी जस्टिस अपनानी है हमने, अ, अचीव करनी है, सोशल, इकोनॉमिक, पॉलिटिकल, ठीक है। अब कौन कौन सी करनी है, सोशल, इकोनॉमिक, पॉलिटिकल। अब पहले हम देखते हैं सोशल। सोशल कौन सी जस्टिस होती है, सोशल होती है कि इक्वल ट्रीटमेंट करना आल सभी सिटीज़न को, ठीक है? इक्वल ट्रीटमेंट करना सभी सिटीज़न को, ठीक है? इक्वल ट्रीटमेंट करना सभी सिटीज़न को विदाउट एनी डिस्क्रिमिनेशन मतलब कोई भेदभाव नहीं होना चाहिए कास्ट के बेस पे, कलर के बेस पे, रेस के बेस पे, रिलीजियस के बेस पे या सेक्स के बेस पे या फिर कोई और। कास्ट के बेस पे मतलब जैसे कि हाँ मैं राजपूत हूँ तो ऐसी है, ये हो गया। उसके बाद कलर के बेसिस पे जैसे कि मैं गोरा हूँ तो काला है। रेस के बेसिस पे मतलब मैं रिच हूँ अमीर है, ये भी नहीं होना चाहिए। धर्म के बेसिस में मैं हिंदू हूँ या मैं मुस्लिम हूँ, ठीक है। सेक्स के बेसिस पे मतलब कि मैं लड़की हूँ तो लड़का है, ठीक है, तो ये नहीं होना चाहिए। ये आगे हमारे सोशल जस्टिस, ठीक है, ये आ गई हमारी सोशल जस्टिस। और जैसे बैकवर्ड क्लासेस के लिए, एस सी एस टी के लिए इम्प्रूव करने के लिए बहुत से रूल्स, वुमेंस के लिए बहुत से लॉ वगैरह बने हुए हैं, ठीक है। उसके बाद आती है इकोनॉमिक इकोनॉमिक जस्टिस, ठीक है, इकोनॉमिक जस्टिस जिसमें कि हमें इकोनॉमिकली फैक्टर, इकोनॉमिक टर्म से हमें लोगों के बीच में भेदभाव नहीं होना चाहिए, ठीक है। उसमें क्या आता है कि इनइक्वालिटी वेल्थ, वेल्थ होती है कि पे, पैसा, जैसे कहीं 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 डिपार्टमेंट में देखा जाए तो गर्ल्स को कम पैसे देते हैं बॉयज़ के कंपैरिजन में, वो उनको वीक समझते हैं, ठीक है। ये हो गया, ये नहीं होना चाहिए। प्रॉपर्टी के हिसाब से, ठीक है, प्रॉपर्टी के हिसाब से भी नहीं होना चाहिए कि हाँ ये लड़की है इसको नहीं देना, ये लड़का है या इसको देना है, जहाँ फिर कुछ भी हो, ठीक है, प्रॉपर्टी के हिसाब से भी हम जस्टिस होनी चाहिए, ठीक है, मतलब डिस्ट्रीब्यूटिव जस्टिस होनी चाहिए कि सभी को बराबर। पॉलिटिकल जस्टिस, ठीक है, थर्ड आती है पॉलिटिकल जस्टिस। पॉलिटिकल जस्टिस में ये है कि सभी को इक्वल राइट है, सभी को इक्वल राइट है, ठीक है, और सभी इक्वल वाइस बराबर से बोल सकते हैं गवर्नमेंट के। अभी जैसे आपने देखा ही होगा कि जे के पी एस आई का एग्ज़ाम हुआ है, उसमें चाहे जिसने कम नंबर लिए हैं, जहाँ ज़्यादा नंबर लिए हैं, जहाँ कोई गोरा है, जहाँ कोई काला है, जैसा भी है, मतलब उन सभी को क्या है, बोलने का हक है, अपनी बात गवर्नमेंट में रखने का हक है, मतलब उन सभी को एक बराबर रूल है। तो ये आ गया हमारा पॉलिटिकल जस्टिस, ठीक। अब जस्टिस में कौन कौन सा पढ़ा हमने, सोशल, इकोनॉमिक, पॉलिटिकल, बहुत इंपॉर्टेंट है। ऐसे पूछते हैं कि कितने टाइप की जस्टिस है हमारे प्रियम्बल में, कितने टाइप की जस्टिस हमने, तीन टाइप की, कौन से, सोशल, इकोनॉमिक और पॉलिटिकल। उसके बाद आता है सेकंड लिबर्टी, ठीक है। लिबर्टी कितने टाइप की है, Thought, expressions, faith and worship और बिलीफ, फाइव टाइप की। ठीक है, thought, expression, faith and worship और बिलीफ। ठीक, कौन कौन सी? Thought, expression, faith and worship और बिलीफ। ठीक, अब पहला नंबर लिबर्टी होती क्या? ठीक है, लिबर्टी होती क्या? लिबर्टी का मतलब होता है कि absence, absence of restrain on activity of individuals. ठीक है, अब आपने देखा ही होगा, अगर आप यूपीएससी लेवल की तैयारी कर रहे हो तो या केएस लेवल की तैयारी की होगी। आजकल तो हर एक एग्ज़ाम में ऐसे क्वेश्चन पूछ रहे हैं। लिबर्टी और फ्रीडम में एक क्वेश्चन आया हुआ था कि लिबर्टी और फ्रीडम में क्या डिफरेंस है। फ्रीडम का क्या मतलब होता है? ठीक है, फ्रीडम होती है कि जैसे हमने पढ़ा है कि 1947 से पहले अंग्रेज़ों का रूल था, लेकिन 1947 के बा-, बाद हमें अंग्रेज़ों से, हम फ्री हो गए, हम आज़ाद हो गए, मतलब हमें किसी से आज़ादी मिली। ठीक है, किसी से आज़ादी मिली, उसको हम बोलेंगे फ्रीडम। ठीक है, जब हम किसी से मिलती है उसको हम बोलते हैं फ्रीडम। और लिबर्टी होगी जैसे पेरेंट्स ही बच्चों को परमिशन देते हैं किसी चीज़ के लिए, ठीक है, या नहीं देते हैं परमिशन, वो मिलती नहीं है, वो एक बेसिक रूल है। ठीक है, वो क्या होगी हमारी लिबर्टी होगी। ठीक है, लिबर्टी होगी। अब हमारे अकॉर्डिंग टू प्रियम्बल्स कौन कौन सी लिबर्टी है? थॉट में, एक्सप्रेशंस में, फेथ में, वर्शिप में। थॉट मतलब हम अपने थॉट रख सकते हैं, ठीक है, हम अपना व्यू रख सकते हैं किसी के आगे। अब ये नहीं है कि अजीब अजीब व्यू रखना स्टार्ट कर दो, इसमें भी रिस्ट्रिक्शंस हैं। ठीक है, ये हमारे फंडामेंटल राइट्स में आता है। जो हमारे फंडामेंटल राइट्स हैं वो एक तो इंडिविजुअल को दिए हैं, लेकिन वो एब्सोल्यूट नहीं है। एब्सोल्यूट का मतलब कि हाँ अब हमें थॉट दे दी, हमें जैसे मर्जी आए कि अब बात चल रही हो, जैसे स्कूल की बात चल रही हो तो हम लेके बैठ जाएं किसी और चीज़ की बात, शादी की बात लेके बैठ जाएं, तो ये हो गया कि ये है हमारे फंडामेंटल राइट। क्वालिफाई, क्वालिफाई का मतलब कि रिस्ट्रिक्शंस भी है यहाँ पे। ठीक है, यहाँ पे रिस्ट्रिक्शन भी है। अगर जैसे हमें बोलने का अधिकार है, ये नहीं है कि हम गालियाँ निकालना स्टार्ट कर दें कि हाँ हमारे पास राइट है इसका, तो इसको हम बोलते हैं क्वालिफाई। क्वालिफाई का मतलब कि जो चीज़ वैल्यूएबल है, वैल्यूएबल है जिसकी, उसी को ही बोलना, गाली नहीं निकालना स्टार्ट कर देना, उधर रिस्ट्रिक्शन आ जाएगी, उधर पनिशमेंट आ जाएगी। ठीक है, ऐसे थॉट में, थॉट मतलब थॉट की लिबर्टी है हमें अपने व्यू पॉइंट रखने का, अपने एक्सप्रेशंस रखने का, पूजा करने का, वर्शिप होगी पूजा करने का। ठीक है, ये आते हैं लिबर्टी में। कौन से पॉइंट आ गए? थॉट, एक्सप्रेशंस, फेथ, वर्शिप और बिलीफ। ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है और ये पूछते भी है कि लिबर्टी में कौन कौन से टाइप्स हैं। ठीक, उसके बाद आती है इक्वालिटी। ठीक, इक्वालिटी किस में? स्टेटस और अपॉर्चुनिटीज़ में। ठीक है, इक्वालिटी किस में आती है? स्टेटस और अपॉर्चुनिटी में। जैसे absence of special privilege to any sections of society. ठीक है, टर्म इक्वालिटी का मतलब है कि जिसमें स्टेटस में या अपॉर्चुनिटी में इक्वालिटी देना, मतलब कि जो स्पेशल प्रिविलेज मिलती है, मतलब स्पेशल कोई चीज़ मिलती है सेक्शन ऑफ सोसाइटी को, जैसे अगर सीट ही मिल रही है, कोई सीट्स ही गवर्नमेंट ने सीट्स ही निकाली है, वो हर एक इंडिविजुअल के लिए बराबर होनी चाहिए। लेकिन कुछ इसमें है एक्सेप्शन, जैसे एस सी एस टी हो गए, वुमेंस हो गई, उनके लिए नहीं है, ठीक है, उनके लिए नहीं, ये थोड़े एक्सेप्शनल्स आ गए। लेकिन जो बाकी हैं उनके लिए बराबर, अगर जनरल है तो जनरल वालों को बराबर ही मिलना चाहिए, ठीक है, उसमें बराबर ही मिलना चाहिए। ये आ गई इक्वालिटी स्टेटस में और अपॉर्चुनिटी में। अपॉर्चुनिटी में जैसे ऐसा ही कि अभी चल रही है कि वहाँ पे करप्शन हुई है या जो भी है, उधर भी क्या मोटिव है मेन कि सभी को इक्वालिटी, इक्वालिटी मतलब कि जिन बच्चों ने हार्ड वर्किंग की है, है ना, हार्ड वर्किंग, अब हार्ड वर्किंग सभी ने बच्चों ने की है, अगर जिनको अगर एग्ज़ाम में, जिन्होंने जिनके ज़्यादा मार्क्स आ गए वो पता नहीं आए या नहीं आए हैं, क्या हुआ है वो उन्हीं को पता होगा। लेकिन उन बच्चों ने अगर हार्ड वर्किंग नहीं की है और जिन बच्चों ने हार्ड वर्किंग की है, ये भी क्या है, एक डिस्क्रिमिनेशन है, है ना। तो ये हमारा एक राइट्स है, तो बच्चे क्यों स्ट्राइक वगैरह कर रहे हैं, ये हमारा राइट है, हमें इक्वालिटी नहीं मिल रही है। जिनके पास पैसे होंगे वो जॉब ले लेंगे और जो बच्चे मेहनत कर रहे हैं उनको जॉब नहीं मिलेगी। आप इधर से भी समझ सकते हो, अपॉर्चुनिटी तो सभी के लिए बराबर थी, लेकिन जो बीच में पैसे से या जैसे भी, ये क्या हो गया, इनइक्वालिटी होगी। तो ये हमारे अकॉर्डिंग टू कॉन्स्टिट्यूशंस ये एक पनिशमेंट है, ठीक है। तो तभी बच्चे सारे, हमें राइट है बोलने का। क्यों है राइट? क्योंकि हम डेमोक्रेटिक कंट्री में रहते हैं और हमारे रूल ही ऐसे हैं, ठीक। अब उसके बाद थर्ड फोर्थ टर्म है फ्रेटर्निटी, ठीक है। फ्रेटर्निटी में डिग्निटी, यूनिटी और इंटीग्रिटी, ठीक है, यूनिटी, इंटीग्रिटी, भाईचारा। भाईचारा मतलब जैसे हमारी एक ऐसी कंट्री है कि यहाँ पे हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई सारे यूनाइट होके रहते हैं, ठीक है, सारे यूनाइट होके रहते हैं, ठीक है। तो ये क्या आ गई, फ्रेटर्निटी, ठीक है। अब जस्ट में कौन कौन से पॉइंट है, सोशल, इकोनॉमिक, पॉलिटिकल। लिबर्टी में थॉट, एक्सप्रेशंस, फेथ, वर्शिप और बिलीफ। इक्वालिटी में स्टेटस, अपॉर्चुनिटी। फ्रेटर्निटी में डिग्निटी, यूनिटी और इंटीग्रिटी। ये बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है। ऐसे भी पूछते हैं कि अगर हमें जस्टिस मिल रही है तो किस हिसाब की मिलनी चाहिए, सोशल, इकोनॉमिक, पॉलिटिकल। अगर लिबर्टी है तो किस किस में लिबर्टी, प्रियम्बल के अकॉर्डिंग किस किस में लिबर्टी है, thought, expression, faith, worship, belief. Equality है तो स्टेटस और अपॉर्चुनिटी में, फ्रेटर्निटी है तो डिग्निटी, यूनिटी और इंटीग्रिटी में, ठीक है। या फिर आपको ऑप्शन दे देंगे सोशल, इकोनॉमिक, पॉलिटिकल ये किस में है, या लिबर्टी में कौन कौन से पॉइंट आते हैं, कितने पॉइंट आते हैं, ये पूछे भी हैं क्वेश्चन, ठीक है। और उसके बाद ये है कि अडॉप्ट 26 नवंबर 1949 को किया था इसको, है ना, ये हमने पढ़ लिया पहले। और हमारे प्रियम्बल को फर्स्ट टाइम एक ही बार अमेंड किया हुआ है, ठीक है, एक ही बार अमेंड किया हुआ है। कब किया है, forty second constitution amendment act 1976।
अगर आप देखा जाए तो फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट में बहुत सी चीज़ें अमेंड हुई हैं, बहुत सी चीज़ें चेंज हुई हैं, तो इसको हम मिनी कॉन्स्टिट्यूशन भी बोलते हैं क्योंकि इसकी वजह से बहुत सी चीज़ें एंटर हुई हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में। और जो प्रियम्बल को हमने कितनी बार अमेंड किया, सिर्फ एक ही बार अमेंड किया हुआ है। तो कब किया था? Forty second constitution amendment act 1976। तीन वर्ड लाए थे इसमें, सोशल, सेकुलर और इंटीग्रिटी, ठीक है, सोशल, सेकुलर और इंटीग्रिटी। अब ये क्यों लाए थे, क्या मकसद था इनका कि हम चेंज लाएं? हमने देखा कि हमारे फंडामेंटल राइट्स में भी सोशल के बारे में बड़ा बताया हुआ है, डीपीएसपी में भी सोशल वेलफेयर के बारे में बताया हुआ है, और फंडामेंटल राइट में सेकुलर, इसके पर्टिकुलर रिलीजियस के आर्टिकल्स डाले हुए हैं, इंटीग्रिटी के आर्टिकल्स डाले हुए हैं। तो उन्होंने देखा, उन्होंने बोला कि जो हमारा एक आइडेंटिटी कार्ड है जब प्री फेस में, उसमें तो ये चीज़ ऐड ही नहीं है। तो फिर क्या किया उन्होंने, उन्होंने फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट लाया और ये चीज़ें ऐड कर दी, ठीक है। फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट में कौन सी चीज़ ऐड की थी? Social, secular, integrity, S S I, S I, ठीक है, एस आई से भी लर्न कर सकते हो। कौन कौन सी चीज़ें? सोशल, सेकुलर और इंटीग्रिटी, ठीक। और ये 1917 रशियन रेवोल्यूशन, रशियन रेवोल्यूशन से हमने क्या क्या ऐड किया हुआ है? सोशल, इकोनॉमिकल, पॉलिटिकल और जस्टिस। जो जस्टिस है ना, ठीक है, जो हमने जस्टिस अचीव करनी है सोशली भी, इकोनॉमी भी, पॉलिटिकल, ये कहाँ से? ये रशियन रेवोल्यूशन से। रशियन रेवोल्यूशन कब हुआ था? 1917 में हुआ था। और इससे हमने जस्टिस अचीव करनी है, तीन टाइप की जस्टिस, सोशल, इकोनॉमिक और पॉलिटिकल। फिर उसके बाद जो लिबर्टी, इक्वालिटी और फ्रेटर्निटी है, जो हमने लिबर्टी, इक्वालिटी, फ्रेटर्निटी ये वर्ड देखे तो ये कहाँ से? ये फ्रेंच रेवोल्यूशन से, एफ से फ्रेंच और एफ से ए आ गया, ठीक है। और लिबर्टी, इक्वालिटी, ठीक है, ये कहाँ से? फ्रेंच वर्ड से, फ्रेंच रेवोल्यूशन से, लीफ फ्रेंच, एस I sir, ठीक है। तो ये हमारे कुछ अचीवमेंट आए, लेकिन उसके बाद कुछ केस भी हैं, ठीक है। उसके बाद कुछ आ, कुछ केस भी हैं। कुछ केस में बोला हुआ है कि प्रियम्बल जो है वो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का पार्ट है या नहीं है, ठीक है। अब ये क्वेश्चन उठता है कि प्रियम्बल जो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का पार्ट है या नहीं है, ठीक है। तीन केस आते हैं। फर्स्ट आया था 1960 में बाबरी यूनियन, ठीक है, बाबरी यूनियन। इसके अकॉर्डिंग इसने बोला नहीं, जो स, ये कॉन्स्टिट्यूशन मेकर थे इन्होंने बहुत अच्छा कॉन्स्टिट्यूशन बनाया है, बहुत अच्छे अच्छे वर्ड लिखे हैं, लेकिन हम प्रियम्बल को पार्ट नहीं मान सकते, कॉन्स्टिट्यूशन का पार्ट नहीं मान सकते। कौन सा केस बोलता है? 1960 का बारबरी यूनियन। इसने तो एक बोल दिया कि हाँ बनाया बहुत अच्छे तरीके से ये, इसमें बहुत अच्छे वर्ड है, लेकिन ये कॉन्स्टिट्यूशन का पार्ट नहीं है। कौन से केस में? 1960 बारबरी यूनियन में, ठीक। उसके बाद 1973 में केशवानंद भारती केस, बहुत इंपॉर्टेंट यही है, पॉलिटी पढ़ोगे तो ये केस तो पक्का याद ही होना चाहिए, ठीक है, जिसमें बेसिक फीचर है। 1973 में केशवानंद भारती केस ने इसको ओवरलैप कर दिया बारबरी के यूनियन को। उसने बोला क्यों नहीं, ये जो प्रियम्बल है ये बेसिक फीचर है, ठीक है, बेसिक फीचर है। बेसिक फीचर क्या है, ये हमारा पार्ट ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन है, ठीक। किसने बोला? केशवानंद भारती केस। अब जो बेसिक फीचर आते हैं कॉन्स्टिट्यूशन के वो कहाँ से आते हैं? केशवानंद भारती केस से आते हैं। कब आया था ये? 1973 में, जब इंदिरा गांधी की गवर्नमेंट चल रही थी, ठीक। उसके बाद थर्ड केस आता है 1995 में L I C of India case. इसने बोला प्रियम्बल क्या है? इंटीग्रेटिव पार्ट है, ठीक है। प्रियम्बल क्या है? कॉन्स्टिट्यूशन का इंटीग्रेटिव पार्ट है ये, ठीक है, इंट्रीगल। एक और क्वेश्चन राइज होता है कि हम कॉन्स्टिट्यूशन इस प्रियम्बल को अमेंड कर सकते हैं नहीं। उन्होंने बोला है कि आप प्रियम्बल को अमेंड करो लेकिन उसके बेसिक फीचर को इफेक्ट नहीं होना चाहिए, ठीक है। इसके बेसिक फीचर को इफेक्ट नहीं होना चाहिए। कितने केस थे? तीन केस थे। कौन कौन से? 1960 बारबरी यूनियन के केस में इसके अकॉर्डिंग प्रियम्बल जो था वो कॉन्स्टिट्यूशन का पार्ट नहीं था। 1973 के अकॉर्डिंग केशवानंद भारती केस ये पार्ट था कॉन्स्टिट्यूशन का। फिर 1995 में L I C of India case आता है, ये preamble is a integral part of constitution, ठीक है। और केशवानंद भारती केस से basic feature of Indian constitution भी आता है जिसको हम अमेंड नहीं कर सकते, जिसको हम चेंज नहीं कर सकते। इसमें इन्होंने थोड़े बताए हुए हैं, जैसे फंडामेंटल राइट्स हो गए, डी पी एस पी हो गए, कुछ कुछ इसमें पार्ट है बेसिक जिसको हम चेंज नहीं कर सकते हैं लेकिन अमेंड कर सकते हैं, पर बेसिक फीचर को कुछ नहीं होना चाहिए, ठीक है। ये था हमारा प्रियम्बल्स, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसमें से क्वेश्चंस पूछते भी हैं, ठीक। फर्स्ट टाइम का अमेरिकन कॉन्स्टिट्यूशन ही किया था, इसके एलिमेंट सॉवरेन, डेमोक्रेटिक और सोशलिस्ट, सेकुलर है, ठीक है। और क्या अचीव करना है? जस्टिस अचीव करनी है, socially, economic, political liberty, thought expression, faith, worship, belief, equality, status and opportunity, fraternity, dignity, unity और इंटीग्रिटी, ठीक है। और उसके बाद थोड़े केस पढ़े हमने, ठीक है। ये हमारा है प्रियम्बल। नेक्स्ट नेक्स्ट लेक्चर में हम स्टार्ट करेंगे फंडामेंटल राइट्स, ठीक है। और जब ये सिलेबस हो जाएगा इसमें हम टॉपिक वाइज एमसीक्यू भी डालेंगे, ठीक है, B L B L W के अकॉर्डिंग।